Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Central Bank of India की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो Central Bank of India है इसमें फ्रेंड्स आपकी वैकेंसी जारी की गई थी अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए, जो कि टोटल 3000 पोस्ट के लिए वैकेंसी थी और इसका ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किया गया था। पर फ्रेंड्स यहाँ पर जो फॉर्म है वो दोबारा से आपके रीओपन कर दिए गए हैं और अगर आपने अभी तक इसमें आवेदन नहीं किया है तो आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपसे कहा गया है एप्लीकेशन इनवाइटेड टू नोटिफिकेशन, जो कि आपको डेट दी गई है, जिसमें फ्रेंड्स 3000 अप्रेंटिसशिप के लिए आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया था। अब यहाँ पर बैंक द्वारा जो है डिसाइड किया गया है रीओपन करना एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, जो कि 6 जून से 17 जून 2024 तक आपकी विंडो ओपन रहेगी। और ये फ्रेंड्स रीओपन जो है वो सभी कैंडिडेट के लिए है। अगर आपने पहले से रजिस्टर किया हुआ है पर आपने फीस पे नहीं की है तो फ्रेंड्स आप इसमें यहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और साथ में आप इसमें अपना जो अप्लाई है वो भी कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है जिन्होंने अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर दिया है उनको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड जो टेंटेटिव डेट है रिटन एग्जाम की वो 23 जून 2024 आपकी यहाँ पर रहेगी। और इसके अलावा जो भी अदर डिटेल्स है वो 21 फरवरी 2024 को जो नोटिफिकेशन या फॉर्म आपका स्टार्ट हुआ था वही सेम आपका रहने वाला है। तो इससे रिलेटेड जानकारी आप फ्रेंड्स जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो इसका पोर्टल है national apprenticeship training scheme NATS का पोर्टल, आप यहाँ से इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे। यहाँ पर देखिए आपको स्टूडेंट का ऑप्शन मिलता है, आप स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो स्टूडेंट लॉगिन पर जा सकते हैं और यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप फ्रेंड्स पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर स्टूडेंट रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। इसके बाद कुछ बेसिक ऑप्शंस हैं जैसे आधार कार्ड, आपकी mail ID, mobile number, photograph, Aadhaar seeded या friends mapped bank account, qualifying degree और बैंक पासबुक या बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट आपके पास तैयार होना चाहिए। तो आपसे पूछता है कि आपके पास जो डाटा है एनरोल करने के लिए वो है या नहीं है, आप यस पर क्लिक करेंगे। आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है, आपका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए जो मेल आईडी है उस पर फ्रेंड्स एक ओटीपी आती है और साथ में फ्रेंड्स आपके मोबाइल पर भी एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको डालनी है। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर वेरिफिकेशन या वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन है, यहाँ से आपको ओटीपी को वेरीफाई कर देना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स जो आपका फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा।
और यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको एक गाइडलाइन दी गई है कि जो एनरोलमेंट मॉड्यूल है आपके स्टूडेंट फैसिलिटीज़ के लिए, ये फ्रेंड्स आपके pass out in graduate in engineering या technology, graduate in general stream, graduate in vocational, diploma in engineering या technology, diploma in general stream या वोकेशनल। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो स्टूडेंट परसुइंग कर रहे हैं सैंडविच कोर्स, वो भी फ्रेंड्स यहाँ पर जो है एनरोलमेंट कर सकते हैं। अगर आपने कोई भी अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम में यहाँ पर पहले से कोई ट्रेनिंग ली हुई है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। अब देखिए यस करने पर आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे तो आपको यहाँ पर जो है वापस से सेंड कर दिया जाएगा। तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नो ही करना होगा। और साथ में फ्रेंड्स आपको देखिए जो एक्सपीरियंस सेक्शन है इसमें एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस भी आपके पास नहीं होना चाहिए। इसके बाद आप पास आउट कैसे हैं वो आपको जानकारी प्रोवाइड करनी है। आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर आपका नाम देना है। आपको फ्रेंड्स आपकी जो डीओबी है मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, तो आपको यहाँ पर देखिए कैलेंडर आपके सामने ओपन हो जाता है। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो डेट बर्थ आपकी यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है। आपकी कम्युनिटी कौन सी है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका आधार कार्ड नंबर क्या है वो आपको देना है। आधार कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपके फ्रेंड्स स्टेट, जहाँ से फ्रेंड्स आपका इंस्टीट्यूट बिलोंग करता है, मतलब जो आपका इंस्टीट्यूट है जहाँ से आपने क्वालिफिकेशन पास की है वो आपको सेलेक्ट करना है, और जहाँ से आपका इंस्टीट्यूट बिलोंग करता है वो डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पर मिल जाएगा, तो आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी आपका इंस्टीट्यूट यहाँ पर रहा है आपको आपके एरिया के इंस्टीट्यूट ऑटोमेटिक यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका इंस्टीट्यूट है वो आपको यहाँ पर सर्च करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर नीचे आते हैं और नीचे आने पर फ्रेंड्स आपको यहाँ बताया गया है, देखिए आपको सेलेक्ट क्या करना है। तो अगर आप यहाँ पर ग्रेजुएट इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी है तो आपको देखिए इन कोर्स में से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। ग्रेजुएट है आपका जनरल स्ट्रीम में तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर दिया गया है B C A, B F A, B B A, B B S, B D, B P A, B S W, ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डिप्लोमा इन टेक्निकल जो आपकी यहाँ पर है उसमें आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एजुकेशन टाइप आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, आपके अकॉर्डिंग जो भी एजुकेशन टाइप आपका है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कोर्स का नाम है, कोर्स का नाम आपका इनमें से कौन सा है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। स्पेशलाइजेशन क्या है तो आपको स्पेशलाइजेशन के लिए यहाँ पर देखिए लिस्ट मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका स्पेशलाइजेशन है वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। सर्च करने के बाद आपका फ्रेंड्स यूनिक रजिस्ट्रेशन या जो रोल नंबर होता है वो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करना होगा। ये फ्रेंड्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर देना है आपका ईयर ऑफ पासिंग, आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। मंथ ऑफ पासिंग क्या है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन परसेंटेज का है, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपकी परसेंटेज है वो आपको देनी है।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा, तो एक आप यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। पासवर्ड फ्रेंड्स कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपको upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर आप उस पासवर्ड में रख सकते हैं। पासवर्ड यहाँ पर रीजनरेट करने के बाद आपको फ्रेंड्स पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बताया गया है पासवर्ड में देखिए आठ कैरेक्टर कम से कम होने चाहिए, जिसमें कैपिटल लेटर्स, नंबर और स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होना ज़रूरी है। तो ये गाइडलाइन आपको यहाँ पर दी गई है, तो इस गाइडलाइन को आपको फॉलो करना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर देखिए आपको सैंपल के तौर पर जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर लिखकर शो करता हूँ। जैसे आप यहाँ पर अपर केस यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर आप स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप पासवर्ड को यहाँ पर क्रिएट करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और आपकी मेल आईडी पर एक एक्टिवेशन लिंक जाएगा। उस एक्टिवेशन लिंक को आपको फ्रेंड्स क्लिक करके आपके अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। अकाउंट एक्टिवेट करने के बाद आप अपनी मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा वो डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और सबसे पहले आपको यहाँ पर फोटोग्राफ अपलोड करना है जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट में। तो ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड कीजिए। आपका मदर नेम क्या है, आपका फ्रेंड्स फादर नेम क्या है, ये जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। माइनॉरिटी में फ्रेंड्स आप जाएंगे तो आपको फ्रेंड्स से पूछता है माइनॉरिटी से अगर आप बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली यहाँ पर नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, अगर आप पीएच कैंडिडेट नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से डाटा को सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके फ्रेंड्स यहाँ पर है, आपके देखिए इंस्टीट्यूट के नेम का, आपके कोर्स नेम का, जो कि आपने रजिस्ट्रेशन में पहले ही फिल किया होगा, तो आपको जानकारी यहाँ पर फिल मिलती है। अब आपको आपका प्रोविजनल या जो पास सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा पीडीएफ फॉर्मेट में। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको ऑप्शन मिलता है graduate in engineering and technology, आपने ज्वाइन की है किसके बाद, डिप्लोमा के बाद, तो आप डिप्लोमा की जानकारी यहाँ फिल करेंगे। अगर आपने टेन प्लस टू के बाद यहाँ पर डिग्री करी है तो टेन प्लस टू सेलेक्ट कीजिए, आईटीआई के बाद की है तो आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स आपको देखिए स्कूल या इंस्टीट्यूट का स्टेट आपको देना होगा, किस स्टेट से आपने क्वालिफिकेशन की है, किस डिस्ट्रिक्ट से की है, आपको आपके स्कूल का जो नाम है वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर दे रहा हूँ, आपका पूरा नाम आपको यहाँ पर देना होगा। ऐसे ही आपके बोर्ड का नाम भी आपको देना है, आपका जो जो रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर देना होगा, आपका जो परसेंटेज है या सीजीपीए है वो आप देंगे परसेंटेज में कन्वर्ट करके। इसके बाद फ्रेंड्स अबाउट योर सेल्फ, आपके बारे में आप कुछ जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद आपकी कोई भी जनरल स्किल है, आपको कोई भी नॉलेज है, कोई भी आप एक्स्ट्रा कोई स्किल जानते हैं, वो जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है add comma separate values, example skill one, skill two and space is not allowed. तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो भी आपकी जनरल स्किल है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं।
इसके बाद कौन कौन सी लैंग्वेज आप जानते हैं, तो आपको देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो आपको यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिए गए हैं इस तरह से ही आपको यहाँ पर एंट्री करनी है, स्पेस आपको यहाँ पर नहीं देना। तो आप ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। तो आपको यहाँ पर कोई भी जो स्पेस है वो देने की जरूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ पर मान लीजिए सब्जेक्ट लिखते हैं तो आप इस तरह से डायरेक्टली सब्जेक्ट लिख सकते हैं। अब जब आप, आप यहाँ पर अपनी स्किल देंगे तो आप लगातार स्किल देंगे, उसमें आपको कोई भी स्पेस देने की जरूरत नहीं है और आपके अपने बारे में कोई भी आप यहाँ पर जानकारी जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं और उसके बाद ही आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके एड्रेस का है, तो यहाँ पर देखिए आपको आपका परमानेंट एड्रेस का जो पिन कोड है वो आपको देना है। इसके बाद आपका जो यह पोस्ट ऑफिस है वो ऑप्शन आपका ओपन होगा, पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट स्टेट आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो भी आपका पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर देंगे। अगर ये सेम है प्रेजेंट से तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से भी सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद ट्रेनिंग प्रेफरेंस आपको कौन सी चाहिए, तो आपको यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करना होगा, तो स्टेट की आपको यहाँ पर लिस्ट देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स कोई सेकंड अगर मान लीजिए आप कोई और स्टेट में अगर आप लोकेशन प्रेफरेंस देना चाहें तो आप दे सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपने स्टेट में अपने लोकल एरियाज में प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कहाँ पर जो आपका यहाँ पर जो ट्रेनिंग प्रेफरेंस है वो आप यहाँ पर देना चाहते हैं। इसके बाद फील्ड प्रेफरेंस का ऑप्शन है, तो आप इनमें से कौन से फील्ड में यहाँ पर फ्रेंड्स जो प्रेफरेंस है वो देना चाहते हैं, तो क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए है तो आपके अकॉर्डिंग जो भी प्रेफरेंस आप यहाँ पर देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अगर इसमें कोई प्रेफरेंस नहीं है तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है फुली तरह से कि आप कैसे यहाँ पर जो भी आपका फ्रेंड्स प्रेफरेंस है वो आप यहाँ पर देना चाहेंगे। इसके बाद friends next option bank details का है, तो आपको यहाँ पर आईएफएससी कोड देना है। आईएफएससी कोड देने के बाद ऑटोमेटिक आपके ब्रांच का नाम यहाँ पर आ जाएगा, बैंक का नाम आ जाएगा, अकाउंट होल्डर नेम आपको देना है, बैंक अकाउंट नंबर देना है और पासबुक जो बैंक का फ्रंट पेज है उसको फ्रेंड्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड करना है और उसके बाद सेव एंड प्रीव्यू कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका आएगा आपके सामने प्रीव्यू ऑप्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें, अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है तो आप इसे एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फाइनल सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए डैशबोर्ड जो है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए आपको Central Bank of India apprenticeship with Central Bank of India में 3000 पोस्ट के लिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर व्यू का ऑप्शन मिल जाता है, साथ में आपको Apply का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको बस यहाँ पर सिंपली दिए गए Apply वाले सेक्शन पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप अप्लाई Apply वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, देखिए आपको यहाँ पर शो करेगा अप्लाइड, मतलब आपने यहाँ पर इसे अप्लाइड कर दिया है। तो आपको सिर्फ Apply करने के लिए यहाँ पर कुछ और जानकारी फिल करने की जरूरत नहीं है। आप व्यू पर जाकर भी आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड जो जानकारी है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर हो गया Apply का प्रोसेस। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो पेमेंट है वो भी आपको करना होता है। अब देखिए जो पेमेंट है वो फ्रेंड्स आप कैसे करेंगे, तो पेमेंट के लिए फ्रेंड्स जब आप इसमें आवेदन करते हैं तो उसके बाद फ्रेंड्स ईमेल के जरिए आपको फ्रेंड्स एक BFSI SSC का एक लिंक आपको सेंड किया जाएगा, जिसमें बैंक डिटेल्स होंगी पेमेंट ऑफ एग्जाम फीस के लिए। तो आपको आपकी मेल आईडी चेक करनी है, उसमें फ्रेंड्स जो डिटेल्स आपको सेंड की जाएंगी उस पर आपको जो पेमेंट है वो कंफर्म करना होगा और उसके बाद ही आपका फॉर्म फाइनल सबमिट होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप Central Bank of India apprenticeship online form 2024 apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.